नमस्कार, आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल Thesuccess में। तो दोस्तों हम पढ़ रहे थे भौगोलिक चिंतक, और भौगोलिक चिंतक में हमने अरेबियन भूगोलवेत्ता पढ़ लिए थे। आज हम रोमन भूगोलवेत्ता पढ़ेंगे और रोमन में भी हमने स्ट्रेबो और टोलमी पढ़ लिए थे, सॉरी स्ट्रेबो और प्लिनी पढ़ लिए थे। आज हम टोलमी और पॉम्पेनियस मेला पढ़ेंगे। तो रोमन भूगोलवेत्ताओं में ना जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है ना वो है स्ट्रेबो और टोलमी, है ना। और प्लिनी के बारे में तो आज तक शायद बहुत कम चीज़ें पूछी गई हैं। और पॉम्पेनियस मेला की एक बुक है, मतलब ये कॉस्मोग्राफी है ना, इसके बारे में पूछ लिया जाता है कि ये बुक किसने लिखी थी। बाकी तो ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं स्ट्रेबो और टोलमी के बारे में, ठीक है। तो पिछले चैप्टर में हमने पढ़ लिया था स्ट्रेबो और प्लिनी के बारे में। आज हम पढ़ते हैं टोलमी, जिनका पूरा नाम था क्लेडियस टोलमी। और मैं कोशिश करूँगी कि आज के बाद में ये नोट्स आपके लिए कंटिन्यू रहे, क्योंकि रीट की वैकेंसी आ चुकी है, पात्रता एग्ज़ाम है, और जैसा कि मैंने बोला था कि सबसे पहले रीट की आएगी और उसके बाद में फ़र्स्ट ग्रेड की वैकेंसी आएगी। तो जो भी बच्चे फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं ना वो तैयार हो जाइए, है ना, अपने सीट की पेटी बांध लीजिए, क्योंकि अब जो वैकेंसी आने वाली है वो फर्स्ट ग्रेड की ही आने वाली है। अब है क्लॉडियस टोलमी, रोमन खगोलज्ञ, गणितज्ञ और मानचित्रकार थे। ये भी पूछा गया है हमसे एक बार, किसी तो विद्वान के बारे में पूछा गया है, जो आगे मैं बताऊंगी उनका नाम आएगा। हम्बोल्ट के बारे में पूछा गया है कि मूल रूप से हम्बोल्ट क्या थे, मतलब जैसे इन्होंने लिखा है ना रोमन खगोलज्ञ, गणितज्ञ या मानचित्रकार थे, तो वनस्पति शास्त्री थे वो, है ना, तो उनके बारे में हमसे पूछा गया है ये। तो इसलिए हर विद्वान के बारे में ये चीज़ भी मैंने लिखी है कि वो मूल रूप से क्या थे। फिर उनकी बुक है अल्मागस्त, है ना, एनोलिमा और the geography, तीन किताबें इंपॉर्टेंट हैं, अल्मागस्त, एनोलिमा और the geography. आप क्या करना है, जितने भी बुक्स का नाम आता है ना, एक पीछे वाला पेज बना लीजिए, एक अलग से पेज बना लीजिए, चाहे कॉपी के सबसे आगे वाला चाहे पीछे वाला। इसमें ये विद्वानों की जितनी भी बुक्स आ रही है ना उनका नाम स्पेशली आप लिखते जाइएगा, अलग से और लिखते जाइएगा। और जब भी आप बुक पढ़ने बैठो ना उससे पहले एक बार उन किताबों के नाम देख लीजिएगा। आप हमेशा बोलते हो ना मैडम कैसे याद करें, तो मैंने इसी तरह से याद किया था कि मैंने लास्ट के पेज में एक अलग से बुक लिख ली थी और उसमें मतलब कम से कम हमारे डेढ़ सौ से भी ज़्यादा बुक्स हो जाती है। मैंने आपके साथ शेयर भी की है वो फ़ोटो। तो उसमें से आप डेली अगर पढ़ोगे ना तो आपको लगभग अंदाज़ा हो जाएगा कि हाँ डी कॉस्मोग्राफी ये इसकी है, अच्छा एनोलिमा ये इसकी है। डेली हम आंखों से निकालेंगे तब, अदरवाइज़ तो यार हर विद्वान के तीन तीन चार चार किताबें आ रही है, याद करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो एनालिमा सॉरी अल्मागस्त, अल्मागस्त का दूसरा नाम है एस्ट्रोनॉमिकल टेरेटाइटिस और एनोलिमा का दूसरा नाम है ज्योग्राफी सिंथेसिस और दी ज्योग्राफी है एक बुक जिसको हिंदी में बोलते हैं भौगोलिक संश्लेषण। अल्मागस्त जो बुक है उसमें एस्ट्रोलॉजिकल सॉरी अल्मागस्त एस्ट्रोलॉजिकल टेरिटाइटिस इसे दूसरा नाम बोलते हैं। ये खगोल विज्ञान की कृति है और इसमें दो लघु कार्य हैं। इस बुक, इस किताब के अंदर दो कार्य किए गए हैं। खगोल विज्ञान से संबंधित यह किताब है। एक जो मतलब इसका पार्ट है वह है द ऑटिक्स, और द ऑटिक्स को प्रकाश विज्ञान भी बोलते हैं और इसमें प्रकाश तरंगों का परावर्तन, प्रकीर्णन, विसरण किया गया है। और दूसरी है द ट्रेटा, इसे चतुर्थाक्षर विज्ञान भी बोलते हैं और इसमें नक्षत्र विज्ञान का वर्णन किया गया है। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है अल्मागस्त किसने लिखी थी और किस क्षेत्र से संबंधित थी यह किताब। दूसरी है एनोलिमा। एनोलिमा ग्रेट सिंथेसिस या महान संश्लेषण इसे बोलते हैं और इसमें तारा का ताराग्रहों की सूची बताई गई थी, ठीक है। सूर्य, चंद्रमा, ग्रहों की उत्पत्ति से संबंधित गणितीय विज्ञान के सिद्धांत बताए गए थे और खगोलीय पिंडों से यह किताब संबंधित है, ठीक है। तीसरी किताब थी द ज्योग्राफी, तो इसको द गाइड ऑफ ज्योग्राफी या फिर the outline of the geography भी बोला जाता है। मानचित्र प्रक्षेप निर्माण के सिद्धांत दिए थे टोलमी ने कि प्रक्षेप कैसे बनाए जाते हैं, जो हमारे ज्योग्राफी की एक महत्वपूर्ण चीज़ है। छब्बीस मानचित्रों का संग्रह किया था। पुस्तक में ज्ञात स्थानों में अक्षांश और देशांतरों की व्याख्या सहित सारणी और सूची प्रस्तुत की थी। जितने भी हमें स्थान अब तक ज्ञात थे उनको सबको अक्षांश और देशांतरों के अकॉर्डिंग इन्होंने दर्शाया मानचित्रों में, उनकी व्याख्या करी, ठीक है। तो तीन किताबें हमने पढ़ ली हैं टोलमी की। एक तो थी एनोलिमा, सॉरी एक तो थी अल्मागस्त जिसमें खगोल विज्ञान की कृति है, एक एनोलिमा जो ताराग्रहों की एक सूची है, और द ज्योग्राफी इसमें सामान्य ज्योग्राफी, प्रक्षेप निर्माण वगैरह बताया गया है। टोलमे का योगदान गणितीय भूगोल का, गणितीय भूगोल और मानचित्र निर्माण। आपने देख लिया कि उन्होंने किताब ही ऐसे लिखी जिसमें मानचित्र निर्माण, प्रक्षेप निर्माण की व्याख्या की गई, तो हम कह सकते हैं कि गणितीय भूगोल और मानचित्र निर्माण में योगदान था। इन्होंने पृथ्वी को गोल माना, पृथ्वी की परिधि को नापा, अधिवासित पृथ्वी का परिमाण ज्ञात किया, प्रधान यामोत्तर को दर्शाया। मुख्य योगदान मानचित्र और प्रक्षेप निर्माण में इनका रहा। वृत्त को इन्होंने 360 डिग्री में बांटा, जो पहले हिपार्कस भी बांट चुके थे। टोलमी ने मानचित्र व प्रक्षेप निर्माण में इरेटोस्नीज और हिपार्कस का अनुयायी था। ऑब्वियस सी बात है क्योंकि हिपार्कस इरेटोस्नीज ने अक्षांश और देशांतर रेखाओं की बात करी थी और हिपार्कस ने वृत्त को 360 डिग्री में बांटा था, तो हमको इनकी जो कृतियाँ हैं उनमें भी ये चीज़ इम्पोर्टेंट रूप से दिख गई, तो हमें पता चलता है कि भाई इनका योग, इन पे इरेटोस्नीज और हिपार्कस का प्रभाव था। हिंद महासागर को इन्होंने बड़ी झील कहा, श्रीलंका और थाईलैंड को की खाड़ी को पहली बार मानचित्र में दर्शाया और कैस्पियन सागर को इन्होंने बंद सागर कहा और कहा कि वोल्गा नदी कैस्पियन सागर में आकर गिरती है। तो किताबों के नाम याद रख लीजिएगा। गणितीय भूगोल और मानचित्र प्रक्षेप में योगदान था, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। लास्ट है अपना रोमन विद्वानों में पोम्पेनियस मेला। रोमन का अंतिम इतिहासज्ञ था। रोमन में हमने चार ही पढ़े हैं। रोमन में सबसे पहले तो हमने स्ट्रेबो पढ़ा, स्ट्रेबो के बाद में हमने प्लीनी पढ़ा, फिर क्लाडियस टोलमी पढ़ा और पंपनियस मेला, चार ही है रोमन में, जिसमें भी स्ट्रेबो और टोलमी इंपॉर्टेंट है। रोमन अंतिम इतिहासज्ञ थे। बुक थी कॉस्मोग्राफी और डी कोरी कोरोग्राफिया। डी कोरोग्राफिया का मतलब होता है डिस्क्रिप्शन ऑफ लैंड, है ना। अब रोमन, बस इनके बारे में दो ही बातें हैं, कॉस्मोग्राफी और डी कोरोग्राफिया। रोमन भूगोलवेताओं का योगदान हम देख सकते हैं। प्रादेशिक भूगोल में स्ट्रेबो ने योगदान दिया। भूगोल को, भूगोल जो है प्रादेशिक भूगोल के पिता भी बोलते हैं इनको। और भूगोल को क्षेत्र वर्णनी विज्ञान, कोरोलॉजी जो वर्ड था वो इन्होंने ही दिया था, स्ट्रेबो ने ही, कोरोलॉजी साइंस। दूसरा गणितीय भूगोल, टोलमी ने खगोल विज्ञान में योगदान दिया। टोलमी ने दो किताबें लिखी थी, हमको बताइए, गणित भूगोल और खगोल विज्ञान में इन्होंने योगदान दिया था। अल्मागस्त एनोलिमा इन्होंने लिखी थी। ऐतिहासिक भूगोल में स्ट्रेबो ने भौगोलिक क्षेत्रों का वर्णन किया था। भौगोलिक क्षेत्रों का वर्णन ऐतिहासिक दृष्टि से किया जाना चाहिए चाहिए। भूगोल और इतिहास एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, ये बातें इन्होंने कही। और भौतिक भूगोल के क्षेत्र में जो कार्य करने वाले वो टोलमी थे। बुक थी the geography और कैस्पियन सागर और उसके आसपास के क्षेत्र के बारे में इन्होंने वर्णन किया था। तो वैसे तो हमारे रोमन विद्वान कंप्लीट हो गए, लेकिन वीडियो कई दिन से आया है तो मुझे पता है आपने भी रिवीजन नहीं किया होगा, तो एक बार हम जल्दी जल्दी सारे विद्वानों को देख लेते हैं। देखो, मैं हमेशा बार बार यही कहती हूँ, आप एक ही मैसेज बार बार करते हो कि मैम पीछे की चीज़ें भूल जाते हैं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है सिलेबस बहुत बड़ा है, किताबें बहुत सारी है, तो हम कैसे एक सब्जेक्ट के बाद में दूसरा सब्जेक्ट पढ़े तो पिछला याद रखें। तो उसका एकमात्र यही तरीका है कि आप अपने हाथों से लिखें, जो भी आप पढ़ रहे हैं वो लिखें और उसको अति संक्षिप्त बनाने की कोशिश करें। और जब भी आप नया सब्जेक्ट शुरू कर रहे हैं तो एक बार जो पिछली किताब के बारे में आपने बीस पच्चीस पेज लिखे हैं उनको पढ़ लें, है ना, ताकि वो किताब एक बार आपकी आंखों के सामने से गुजर जाए, ठीक है। तो सबसे पहले स्ट्रेबो हमने पढ़ा था, राजनीतिक लेखक थे, जन्म आर्मेशिया तुर्की में हुआ था। 44 बीसी में टर्की से रोम पहुंचे थे। प्रादेशिक भूगोल का पिता, फादर ऑफ रीजनल ज्योग्राफी कहते हैं, क्योंकि प्रदेशों को प्राकृतिक सीमाओं के आधार पर इन्होंने बांटा था। इन्होंने पृथ्वी की आकृति अनियमित चतुर्भुज बताई थी। ध्रुवीय क्षेत्रों में त्रिविम ध्रुवीय प्रक्षेप का इन्होंने उपयोग किया था। स्ट्रेबो ने भूगोल को हमने पढ़ा ही, क्षेत्र वर्णन विज्ञान या फिर कोरोलॉजी साइंस इन्होंने कहा था। इनकी बुक थी ज्योग्राफिका, इरेटोसनीज की बुक भी ज्योग्राफिका थी जिसमें G E O G R A P H I K A लिखा हुआ था, और स्ट्रेबो की बुक भी ज्योग्राफिका थी जिसमें G E O G R A P H I C A लिखा है, ठीक है। भौगोलिक निबंधों की कृति है और <clears throat> भूगोलवेताओं के लिए नहीं बल्कि राजनीतिज्ञों के लिए लिखी गई थी। और प्रकाशन 1469 में लैटिन भाषा में हुआ था, 1516 में यह ग्रीक भाषा में लिखी गई थी।
दूसरी किताब थी इनकी हिस्टोरिकल मेमोरीज, ऐतिहासिक स्मृतियाँ। तो दो किताबें थी स्ट्रेबो की, एक तो ज्योग्राफिका और एक हिस्टोरिकल मेमोरीज। ज्योग्राफी का इंपॉर्टेंट किताब थी, सत्रह खंडों में लिखी गई थी। प्रथम खंड में विषय की प्रस्तावना, दूसरे खंड में इरेटोस्थनीज के कार्यों की समीक्षा, तीसरे खंड में फ्रांस जिस जिसको उस समय गोल कहते थे, ब्रिटेन और आल्प्स का वर्णन है। चौथ पाँचवें और छठवें में इटली और सिसली का वर्णन है, सातवें में राइन और डेन्यूब नदी का वर्णन है, आठवें नौवें दसवें में यूनान और उसके पड़ोसियों का वर्णन है और ग्यारहवें से सोलहवें खंड में पूरे एशिया महाद्वीप का वर्णन है। ग्यारहवें खंड में यूरोप और एशिया के समीपवर्ती क्षेत्र का वर्णन है, कैस्पियन सागर को उत्तरी सागर से संबंधित बताया। भारत का वर्णन इन्होंने पंद्रहवें खंड में किया है, भारत और फारस के बीच के क्षेत्र का वर्णन किया है। स्ट्रेबो पहले विद्वान थे जिन्होंने विश्व मानचित्र में गंगा नदी को दिखाया था, गंगा को सिंधु की सहायक नदी बताया था। सोलहवें खंड में असीरिया, फिलिस्तीन, अरब सागर का वर्णन है और सत्रहवें खंड में अफ्रीका और मिस्र का वर्णन इन्होंने किया था। जी एस प्लिनी बस हिस्टोरिक हिस्टोरिया नेचुरलिसिस इनकी किताब याद रख लेना और इसके अलावा बस कि रोमन विद्वान थे इतना याद रख लेना, बाकी कुछ भी इनके बारे में पूछा नहीं जाता है। टोलमी के बारे में तीन किताबें, अल्मागस्त, एनोलोमी और ज्योग्राफी का। अल्मागस्त खगोल विज्ञानों की कृति थी, एनालोमा ताराग्रहों की सूची थी और द ज्योग्राफी का हमारी भूगोल से संबंधित, भौतिक भूगोल से संबंधित किताब थी। पंपेनियस मेला की कॉस्मोग्राफिया और डी कॉस्मो डी कोरियोग्राफिया। डी कोरियोग्राफी का हिंदी में इंग्लिश में मतलब होता है डिस्क्रिप्शन ऑफ लैंड। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छे लग रहे हो, समझ में आ रहे हो, ऐसे वीडियोज़ और चाहिए हो तो नीचे कमेंट करके बता देना। बाकी वीडियो देखने के लिए thank you so much, bye bye.